प्यारे विद्यार्थियों, G K trick 563 में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। नंबर दो, बहादुर कहानी का सारांश। बहादुर कहानी का सारांश। इस कहानी में अमरकांत जी ने बारह वर्ष के नेपाली बालक के लाचार स्थित और ईमानदारी का वास्तविक चित्रण किया है। माँ के मारपीट से तंग आकर बहादुर शहर भाग जाता है। संजोग से निर्मला बहादुर को अपने घर का नौकर बना लेती है। बहादुर मेहनत और ईमानदारी से घर का सारा कार्य करता है, परंतु मालकिन उस पर विश्वास नहीं करती। ऊपर से उसे डांटती, फटकारती और पीटती थी। एक दिन एक रिश्तेदार का मात्र ग्यारह रुपये खो जाता है। मालकिन चोरी का इल्जाम लगाकर बहादुर को खूब पीटती है। वह बेचारा अपना सामान छोड़कर भाग जाता है। तब लेखक और उसकी पत्नी निर्मला दोनों को अपनी अपनी गलतियों का एहसास होता है और पश्चाताप भी होता है। परंतु अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। हाँ विद्यार्थियों, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। यदि ऐसा आज होता तो बहादुर को पुरस्कार मिलता और दाम्पत्य को जेल होती। प्रिय छात्र छात्राओं, यदि यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे तैयार करके लाभ उठाइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।